खल्लारी माता की जय, बोलो भगत बाबा की
जय। जय।
गाँव है।
हाँ।
वहाँ के लोगन मन आके यहाँ कथे एकर दर्शन करिस।
Hello guys, welcome back my YouTube channel. आप सभी का स्वागत है मेरे एक और नए ब्लॉग वीडियो पर। आशा करता हूँ फ्रेंड आप सभी लोग अच्छे होंगे और हर बारी की तरह मैं आप लोगों के लिए एक नई वीडियो लेकर आता रहता हूँ। तो फ्रेंड आज मैं आपको लेकर आया हूँ अभनपुर क्षेत्र में पड़ने वाला उमरपोटी नामक गाँव में फिर से एक बार शिवलिंग प्रकट हुआ है। जैसे कि हमारे छत्तीसगढ़ में सभी जगह पर शिवलिंग निकलने का भी सिलसिला जारी है, वैसे ही ग्राम उमरपोटी में खल्लारी माता मंदिर के सामने में प्रकट हुआ है शिवलिंग। तो चलिए फिर मैं इस जगह पर पहुंच गया हूं और यहां के ग्रामवासियों से जाके वार्तालाप करके पूछते हैं कि जो शिवलिंग प्रकट हुआ है उसको कितना दिन हुआ है। तो चलिए फ्रेंड आगे की तरफ बढ़ते हैं। इससे पहले अगर आप हमारे चैनल पर नए हो तो नीचे दिए गए लाल बटन पे सब्सक्राइब का बटन आपको दिखाई दे रहा होगा, उसको क्लिक कर दीजिएगा ताकि हमारे हर आने वाले वीडियो का नोटिफिकेशन आपको मिलता रहे। तो फ्रेंड आगे की तरफ चलते हैं।
तो फ्रेंड अगर आप रायपुर राजधानी से आओगे जैसे ही अभनपुर, तो यहाँ पर दो रास्ता कटा हुआ है, एक राजिम की तरफ जाता है और एक धमतरी की तरफ जाता है। तो आपको राजिम वाले रास्ते पकड़ के जाना है आगे की तरफ दो किलोमीटर। दो किलोमीटर जैसे ही आओगे अभनपुर से राजिम वाले मार्ग पे, तो यहाँ पर आपको सामने रास्ता दिखाते हैं। ये सीधा जो आपको बोर्ड टंगा दिखाई दे रहा होगा, मैं आपको नज़दीक में ले जाके दिखाऊंगा, उसी रास्ते को पकड़ के सीधा उमरपोटी जा सकते हैं। चलिए फ्रेंड आगे की तरफ दिखाते हैं आपको। तो फ्रेंड यहाँ पर देख सकते हैं आपका हार्दिक स्वागत करता है लिखा है, यही वाला रास्ता लेके जाना है। उसके बाद चार से पाँच किलोमीटर क्रॉस करने के बाद आपको यहाँ पर देख सकते हैं उमरपोटी, आपको गांव यहाँ से तीन किलोमीटर पड़ेगा। चलिए मैं रास्ता दिखाता हूँ आपको नज़दीक से ले जाके। तो फ्रेंड आप मेन रोड से ये लगा हुआ है रास्ता एक और यहाँ पर दिखाई देगा, मैं आपको नज़दीक से ले जाके दिखा रहा हूँ। यहाँ पर देख सकते हैं जो बरगद का वृक्ष है, इसी वाले रास्ते को लेके जामगांव होते हुए कच्ची वाला रास्ता भी रास्ता बन रहा है, उस रास्ते से आप उमरपोटी पहुँच जाएंगे। तो फ्रेंड जैसे ही आप उमरपोटी गांव में पहुंचोगे तो आप ग्रामवासियों से पूछना किसी को कि हमको पंचमुखी हनुमान मंदिर के पास जाना है, ऐसा करके। उसके बाद जैसे ही आप यहाँ पर पहुँचोगे हनुमान मंदिर के पास में, उसके बाद यहाँ पर तीन से चार रास्ता कटा हुआ है। तो यहाँ पर जो मंदिर की जस्ट सामने राइट साइड में एक रास्ता कटा हुआ है, इस रास्ते को लेके जाना है। यहाँ से सौ मीटर की दूरी पर खल्लारी माता मंदिर के पास में लगा हुआ है शिवलिंग। तो चलिए फ्रेंड आगे की तरफ चलते हैं हम।
तो फ्रेंड जो रास्ता मैंने अभी आपको दिखाया है यही यही वाला रास्ता, ये कच्ची रास्ता नाला पार लगा हुआ है, उसी रास्ते को पकड़ के आना है सौ मीटर। उसके बाद यहाँ पर देख सकते हैं खल्लारी माता मंदिर लगा हुआ है। चलिए हम आपको शिवलिंग का दर्शन कराते हैं, आप मेरी वीडियो पर ऐसी ही बने रहिए।
तो स्वागत है हमारे यूट्यूब चैनल में सियान आप मन के। तो ये शिवलिंग के आप मन से जानकारी चाहिए रिसे, तो शिवलिंग के थोड़ा जानकारी दे दू। और ये जो अपन कौन से क्षेत्र में पड़ते है, एकर जिला विला भी बता दो। ये तुम्हार उमरपोटी जो ग्राम है उमरपोटी, ओकर बारे में भी जानकारी दे दू।
हम्म।
तो ले सियान आप मन थोड़ा से बताए कष्ट करूँ।
आओ।
तो ये जो शिवलिंग है प्रकट हो के दिन हो गए तेकर?
ये का प्रकट होए तेला तो दो तीन महीना से इसे देखे मिले रही इससे, फिर प्रचार नहीं कर पा रहे हैं।
हम्म। हाँ। हाँ हाँ।
ये सोंठ वाला बता था ना, ये मन है एक प्रचार ला करते देखी से ना, तो का करते कर प्रचार बढ़ी से वहाँ पेपर से दे दी से, पेपर के बाद में मीडिया वाला मन घलो का रही से, यहो मन अपन करते संदेश ला लेगी से, और अभी बहुत दूर दूर से आदमी मन सब गाड़ी मोटर में आवत है दर्शन करे बर।
हाँ हाँ। हम्म। हम्म हम्म। हाँ हाँ। हाँ हाँ। हम्म। हम्म। दर्शन करे बर। और दिन में कितना जन आ जाते दर्शन करे बर?
दर्शन में अभी दो सौ तीन सौ तक के थे आ, आवत है।
दर्शन करे बर आते हर दिन है ना?
हाँ।
और ये कौन से जिला के अंतर्गत आते अपन आप मन के गांव है?
ये हर रायपुर जिला पड़थे, अभनपुर तहसील पड़थे और पोस्ट ऑफिस सुंदर के रहे।
हाँ हाँ। हाँ हाँ। हाँ हाँ।
हाँ।
ले धन्यवाद सियान आप मन के।
हाँ।
हाँ।
बोलो खल्लारी माता की जय, बोलो भगत बाबा की।
जय जय। तो फ्रेंड देख सकते हैं काफ़ी शांत जगह है और मैं जब यहाँ पर आया था तो करीबन यहाँ से सौ से डेढ़ सौ लोग दर्शन करके चले गए थे। अभी खाली हो चुका है और मैं थोड़ा सा लेट हो गया यहाँ पर आने के लिए। चलिए आपको शिवलिंग का दर्शन कराते हैं। तो फ्रेंड यही है वो शिवलिंग, आपको नज़दीक से दिखाता हूँ मैं। देख सकते हैं फ्रेंड यहाँ पे समतल ज़मीन है, उस जगह से शिवलिंग प्रकट हुआ है, आप देख सकते हैं। आप घर बैठे यहाँ पर दर्शन कर सकते हैं। शिव जी आप लोगों की मनोकामना ज़रूर पूरी करेंगे। और यहाँ पर ये गांव कुछ रहस्यों और चमत्कारों से भरा हुआ है। तो चलिए फ्रेंड आज के लिए बस इतना ही। हम आपको मिलते हैं ऐसे ही लेटेस्ट और धार्मिक वीडियो के साथ में नेक्स्ट वीडियो में। तब तक के लिए जय हिंद, जय भारत, जय छत्तीसगढ़।